Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 13 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की Pdf फाइल के लिए telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे करेन्ट अफेयर्स की बहुत सारी Pdf फाइल्स और डेली, मंथली, वीकली, इसके अलावा बहुत सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। तो आप telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो उस लिंक पे भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। और वहां पे मेरे द्वारा बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस को आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, तो फॉलो जरूर कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को रेड कलर की सब्सक्राइब बटन उसमें क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो बगल में बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर ऑन कर लें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह 5 बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियो मिलती रहे। और वीडियो को पसंद आए दोस्तों तो उत्साह बढ़ाने के लिए एक लाइक जरूर करें, उसे प्लीज़ शेयर जरूर किया करिए, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि उनकी भी हेल्प हो सके फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किस प्रदेश की सरकार ने कैशलेस फॉर्म पारिस्थितिकी तंत्र को बढ़ावा देने के लिए ई रायथू लॉन्च किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश ने। देखिए आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश सरकार ने एक मोबाइल प्लेटफॉर्म ई रायथू यानी ई किसान लॉन्च किया है, जो छोटे पैमानों पर किसानों को उचित मूल्य पर अपने उत्पाद का विपणन करने में सक्षम बनाएगा। और यह मंच वैश्विक भुगतान और प्रौद्योगिकी कंपनी मास्टर कार्ड द्वारा विकसित किया गया है। और इसका लक्ष्य क्या है? किसान कृषि बाजारों, भुगतान वर्कफ्लो को डिजिटाइज करना है और किसानों को उनके फीचर फ़ोन के माध्यम से कृषि उत्पादों के लिए भुगतान, बिक्री और भुगतान करने का एक आसान और सुनिश्चित सुरक्षित तरीका प्रदान करता है। इसके अलावा आपको बता दें, ई रायथू को मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने लॉन्च किया और यह मंच को नैरोबी केन्या में वित्तीय समावेशन के लिए मास्टर कार्ड लैब्स द्वारा विकसित किया गया है और पुणे में आधारित लैब्स टीम द्वारा भारत के उपयोग के लिए अनुकूलित किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। आप यहाँ पे आंध्र प्रदेश के बारे में आपको कुछ फैक्ट बता देता हूँ जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद। वर्तमान गवर्नर हैं E S L Narasimhan. CM आपको बता चुका हूँ एन चंद्रबाबू नायडू। आपको बता दें कि एक क्वेश्चन गवर्नमेंट एग्जाम में काफ़ी पूछा जाता है, भाषाई आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? आंध्र प्रदेश था। ठीक है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था आंध्र प्रदेश। कब गठन हुआ था? 1 अक्टूबर 1953 में। इसके अलावा सबसे लंबी तटरेखा वाला दक्षिण भारत का राज्य वो है आंध्र प्रदेश, 1100 किलोमीटर लंबाई है। यहाँ पे आपको क्लियर कर दूं कि भारत का जो सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है वो है गुजरात, सोलह सौ तिरसठ किलोमीटर, जबकि सबसे लंबी तटरेखा वाला साउथ इंडिया का जो राज्य है वो है आंध्र प्रदेश, जिसकी लंबाई 1100 किलोमीटर। इसके अलावा एशिया के अंडों की टोकरी किसे कहते हैं? आंध्र प्रदेश को।
नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट, नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य स्थित है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट आपको याद रखना है, कृष्णा नदी पर और आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य ये जो है तो परियोजना है, ठीक है। इसके अलावा कोलेरू झील जो है आंध्र प्रदेश में स्थित है, ठीक है। चलिए इसके अलावा यहाँ पे बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु जो है तो चेन्नई है राजधानी। प्राथमिक विद्यालय में दोपहर भोजन स्कीम आरंभ करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? तमिलनाडु। सेकंड नंबर का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट पूछा था, सूचना का अधिकार लागू होने वाला से पहले सूचना का अधिकार प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? सूचना का अधिकार लागू होने से पहले सूचना का अधिकार प्रदान करने वाला देश का पहला राज्य था तमिलनाडु। गवर्नर की बात करें तो वर्तमान राज्यपाल हैं तमिलनाडु के बनवारी लाल पुरोहित, सीएम है के पलानीस्वामी, ठीक है, के पलानीस्वामी। भारत का सबसे लंबा समुद्र तट जो है मरीना बीच चेन्नई में स्थित है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? चेन्नई में। और सबसे जो यहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है तमिलनाडु का वो है भरतनाट्यम, और इसकी जो लोक नृत्य की वो है यामिना कृष्णमूर्ति, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताया हूँ, ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। बात करें यहाँ पे कर्नाटक की, कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु, गवर्नर है वाजुभाई वाला, सीएम है एच डी कुमार स्वामी। विशेष बाघ बल गठित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? कर्नाटक। देश में स्वास्थ्य अदालत प्रारंभ करने वाला पहला राज्य कौन सा था? वो था कर्नाटक। सबसे ऊंचा जो जलप्रपात झरना है वह जोग या गरसोप्पा शरावती नदी पर स्थित है। इसके अलावा नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में स्थित है। तुंगभद्रा परियोजना तुंगभद्रा नदी पर तेलंगाना और कर्नाटक के मध्य है। मालप्रभा परियोजना मालप्रभा नदी कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। तो ये मैं जो आपको राज्यों से रिलेटेड फैक्ट बताता हूँ, ये गवर्नमेंट एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं जो बार बार पूछे जाते हैं, वही मैं आपको सेलेक्टेड फैक्ट बताता हूँ ताकि करंट अफेयर्स के साथ साथ आपके कुछ जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में आप बिल्कुल गलती करके ना आए, ठीक है। तो इन फैक्ट्स को आप अपने नोट्स में ज़रूर नोट किया करिए, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। और दोस्तों तो आप ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की, तो आपके लिए एल बुक पब्लिशर द्वारा रिवीजन के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स तैयार किया गया है, पीडीएफ फाइल है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी आपको, तो उस लिंक पे क्लिक करके आप उस बुक को परचेज कर सकते हैं। मात्र तीस रुपये की बुक है, ठीक है। तो ज़रूर देख लें रिवीजन के लिए, क्योंकि सत्रह सितंबर से एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया करे तो उत्साह बढ़ाने के लिए लाइक ज़रूर किया करिए, ठीक है। एक लाइक से हमारा उत्साह बढ़ता है, हमें पता चलता है कि हमारी वीडियो जो है तो आपके लिए सार्थक हो रही है और आप सपोर्ट कर रहे हैं। तो टारगेट रखते हैं तो दोस्तों पंद्रह हज़ार लाइक्स का, तो फटाफट लाइक कर दीजिए वीडियो को और प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए। शेयर नहीं करते हैं आप लोग, आज आप लोगों का प्यार और सपोर्ट दिखना चाहिए वीडियो में। यदि आप लोग हमारे चैनल से थोड़ी सी भी मदद मिलती हो आपको इस वीडियो से तो प्लीज़ लाइक और शेयर करने में कंजूसी मत किया करिए, कर दिया करिए।
चलिए अगला question, H D F C life ने किसे एम डी और सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो H D F C life ने जो है तो विभा पडलकर को एम डी और सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया। किसको? विभा पडलकर को। आपको बता दें कि H D F C life ने विभा पडलकर को तीन वर्ष की अवधि के लिए अपने नए प्रबंध निदेशक और सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया, यानी एम डी और सी ई ओ। सी ई ओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। और यह पद अमिताभ चौधरी के एक्सिस बैंक के प्रमुख बनने के पर H D F C life से इस्तीफा देने के बाद से खाली था। आपको बता दें कि नियुक्ति की शर्तें शेयरधारकों और भारत बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण द्वारा अनुमोदनों के अधीन है और अपनी पदोन्नति से पहले पाडलकर बीमाकर्ता की मुख्य वित्तीय अधिकारी और कार्यकारी निदेशक थी। इसके अलावा आपको बता दें कि जो विभा पडलकर हैं, C F O women of the year पुरस्कार 2013 में और वित्तीय नियंत्रण, अनुपालन और कारपोरेट शासन में उत्कृष्टता के लिए भी सम्मानित किया गया था। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, H D F C bank के जो एम डी हैं वो है आदित्य पुरी, जबकि H D F C life की जो नए एम डी और सी ओ नियुक्त किया गया है वो किया गया है विभा पडलकर को। ठीक है, तो H D F C bank के जो एम डी हैं आदित्य पुरी हैं। H D F C bank का मुख्यालय कहाँ पे है? मुंबई में है। यहाँ पे बात करें दोस्तों सुनील मेहता की, तो वर्तमान में सुनील मेहता पंजाब नेशनल बैंक के कौन है? सी ई ओ और एम डी। ठीक है, तो पी एन बी के वर्तमान सी ई ओ और एम डी कौन है? सुनील मेहता हैं। ठीक है, और यहाँ पे बात करें दोस्तों शिखा शर्मा की, तो वर्तमान में सी ई ओ और एम डी हैं ये एक्सिस बैंक की। और यहाँ पे आदित्यपुरी की तो बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, आदित्यपुरी जो होते हैं H D F C bank के वर्तमान सी ई ओ और एम डी हैं। ठीक है, तो H D F C life ने किससे एम डी और सी ई ओ में नियुक्त किया है? राइट आंसर हो जाएगा option C Vibha Padalkar. H D F C का फुल फॉर्म क्या है? Housing development finance corporation. H D F C का स्थापना कब हुई थी? 1994 में। ठीक है, मुख्यालय मुंबई में है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें दोस्तों, क्योंकि आजकल जो है किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में करंट अफेयर्स के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चाहे कोई भी एग्जाम हो आप देखेंगे करंट अफेयर्स सेक्शन ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, तो लास्ट तक देखें, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, सुशासन पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो सुशासन पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का शुभारंभ हुआ है भोपाल में। आपको बता दें प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग एंड जो तो D A R and P G Bharat सरकार द्वारा मध्य प्रदेश सरकार के सहयोग से भोपाल में बारह राज्यों और दो केंद्रशासित प्रदेशों के प्रतिनिधियों के साथ सुशासन पर आयोजित दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का शुभारंभ किया गया है। और इस दो दिवसीय सम्मेलन में पाँच तकनीकी सत्र होंगे, जिनके विषयों में शामिल हैं आईसीटी समग्र शिक्षा, कृषि, लोक सेवा और शिकायत प्रबंधन और सुशासन का पहल। यहाँ पे बात करें मध्य प्रदेश की तो सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। तो सुशासन पर दो दिवसीय क्षेत्रीय सम्मेलन का शुभारंभ कहाँ हुआ है? ये हुआ है भोपाल में।
अगला क्वेश्चन है, वेब पोर्टल रेल सहयोग को किसने लॉन्च किया है? तो वेब पोर्टल रेल सहयोग को लॉन्च किया है पीयूष गोयल जी। आपको बता दें कि रेलवे और कोयला मंत्री पीयूष गोयल ने एक वेब पोर्टल रेलवे सहयोग लॉन्च किया है, ठीक है। अब ये वेबसाइट है W W W dot rail Sahyog dot in, ठीक है, रेल सहयोग डॉट इन। आपको बता दें कि यह वेब पोर्टल कारपोरेट सामाजिक दायित्व कोष के जरिए रेलवे स्टेशनों पर एवं इनके निकट सुविधाओं के सृजन में योगदान के लिए कारपोरेट और पीएसयू के लिए एक मंच प्रदान करेगा। यहाँ पे बात करें रेलवे बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो रेलवे बोर्ड के जो वर्तमान अध्यक्ष वो है अश्विनी लोहानी, ठीक है। तो वेब पोर्टल रेल सहयोग किसने लॉन्च किया है? लॉन्च किया है रेलवे और कोयला मंत्री पीयूष गोयल ने। क्या है ये? W W W dot rail Sahyog dot in ये एक वेब पोर्टल है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत यूएसए संयुक्त युद्धाभ्यास दो हज़ार अठारह कहाँ शुरू किया जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तराखंड में। आपको बता दें कि अविरत भारत यूएसए रक्षा सहयोग के हिस्से के रूप में उत्तराखंड के चौबटिया में हिमालय की तलहटी में 16 सितंबर से 29 सितंबर 2018 तक एक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास युद्ध अभ्यास 2018 आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा यह दोनों देशों द्वारा वैकल्पिक रूप से आयोजित संयुक्त सैन्य अभ्यास होगा और ये चौदहवां संस्करण होगा। दो सप्ताह के इस अभ्यास में अमेरिकी सेना के लगभग 350 कर्मियों और भारतीय सेना के लग, के समान शक्ति भाग लेगी, ठीक है। तो भारत यूएसए संयुक्त युद्ध अभ्यास दो हज़ार अठारह कहाँ शुरू किया गया है? उत्तराखंड में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देश के सबसे पुराने न्यूक्लियर रिएक्टर का क्या नाम है जिसे हाल ही में पहले से अधिक क्षमता के साथ नौ वर्षों बाद फिर से शुरू किया गया है? तो राइट आंसर है ऑप्शन है अप्सरा। आपको बता दें देश के सबसे पुराने न्यूक्लियर रिएक्टर अप्सरा को पहले से अधिक क्षमता के साथ नौ वर्ष बाद फिर से शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चुनाव आयोग द्वारा राज्यसभा और विधानसभा परिषद चुनावों के मतपत्रों से किस विकल्प को हटाने की घोषणा की गई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी नोटा। आपको बता दें चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश के बाद राज्यसभा और विधानसभा विधान परिषद चुनावों के मतपत्रों से नोटा यानी उपर्युक्त में से कोई भी नहीं विकल्प हटाने की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस देश में तीन आधारभूत परियोजनाओं का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी बांग्लादेश। आपको बता दें कि जो अपने भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बांग्लादेश में तीन आधारभूत परियोजनाओं का संयुक्त रूप से उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है, विभिन्न सरकारी योजनाओं को राज्यों में लागू करने के लिए दिए जाने वाले पुरस्कारों में किस राज्य ने वर्ष 2018 के सबसे अधिक पुरस्कार प्राप्त किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। केंद्र सरकार की योजनाओं के लिए दिए जाने वाले राष्ट्रीय पुरस्कारों में उत्तर प्रदेश जो है तो बारह पुरस्कार प्राप्त हुए हैं।
अगला क्वेश्चन है, इसरो के किस ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान से भारत के पहले व्यावसायिक उपग्रह को छोड़ा जाएगा? राइट आंसर है option A P S L V C forty two. आपको बता दें दोस्तों, सोलह सितंबर दो हज़ार अठारह को इसरो अपने ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान P S L V C forty two से दो ब्रिटिश उपग्रह नोवासार और एस वन फोर धरती की दिशा में उपस्थित करेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने अपने ग्राहकों को प्रतिदिन दो लाख रुपए तक अपने करंट अकाउंट में जमा करने की सुविधा प्रदान की है? राइट आंसर है option B S B I, State Bank of India. आपको बता दें, करंट अकाउंट खाता धारकों के लिए एस बी I के ने नई सुविधा शुरू की है। इसके अंतर्गत अब ग्राहक प्रतिदिन दो लाख रुपए तक अपने करंट अकाउंट में जमा कर सकेंगे। अगला प्रश्न है, भारत और किस देश ने मिशन गगनयान में सहयोग के लिए सहयोग पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन है फ्रांस। आपको बता दें कि भारत और फ्रांस ने मिशन गगनयान में सहयोग के लिए सहयोग पर हस्ताक्षर किए हैं और इसरो वर्ष 2022 तक अपना पहला मानवयुक्त मिशन अंतरिक्ष में भेजने जा रहा है। ठीक है, तो राइट आंसर है ऑप्शन है फ्रांस। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने पहले बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास में भाग लेने के लिए इनकार कर दिया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी नेपाल। आपको बता दें कि नेपाल ने पुणे में संयुक्त बिम्स्टेक मिलिट्री ड्रिल में शामिल होने से इनकार करते हुए चीन के साथ सैन्य अभ्यास करने का फैसला किया है। नेपाल आर्मी इसी महीने चीन के साथ बारह दिनों का सैन्य अभ्यास में भाग लेगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 10 दिसंबर 2018 को अपनी राजधानी में फिलिस्तीनी मिशन को बंद करने की घोषणा की है? राइट आंसर है ऑप्शन ए संयुक्त राज्य अमेरिका। आपको बता दें कि यूएसए ने 10 सितंबर 2018 को वाशिंगटन डीसी में फिलिस्तीनी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन कार्यालय को बंद करने की घोषणा की है। और फिलिस्तीनी लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो फिलिस्तीनी लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली मुख्य इकाई के रूप में कार्य करता है। ठीक है, अब देख लेते हैं कल का उत्तर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता था? राइट आंसर था ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या आज का सवाल। आपको राइट आंसर इसका कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी का संचालन कहाँ शुरू किया गया? यदि आपने कल की वीडियो देखी होगी तो आपको आंसर पक्का पता होगा। यदि आंसर पता है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया करिए। आप हमारे साथ एक्टिव रहिए। यदि आपने नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे वीडियो अभी एंड स्क्रीन प्ले होगी, देख सकते हैं। उसके साथ साथ रेलवे के लिए यहाँ पे करंट अफेयर्स बनाया वो भी आप देख सकते हैं। चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप बहुत सारी वीडियोज़ रेलवे और अन्य एग्जाम के लिए देख सकते हैं, ज़रूर देखें। ठीक है, और आप हमें फेसबुक पेज पे लाइक कर लीजिए, Instagram पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको बहुत सारे अपडेट्स मिले। पीडीएफ फाइल्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। यदि आपके पास टेलीग्राम नहीं तो प्ले स्टोर से टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करके लिंक पे क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर ढेर सारी पीडीएफ फाइल्स आपको नोट्स मिलते रहते हैं। ठीक है, वीडियो का सलाह कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आज मैं आपके लिए करंट अफेयर्स के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन शामिल किया हूँ। आज की वीडियो आपको कैसी लगी और ये नए काफ़ी लोग कमेंट करते थे कि सर आप बहुत कम क्वेश्चन ऐड करते हैं, तो मैं आज जो है तो आपके लिए पंद्रह क्वेश्चन ऐड किया था, ठीक है। इसी तरह मैं क्या रोज़ आपके लिए इतने क्वेश्चन ऐड करूँ करंट अफेयर्स के? यदि हाँ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।